इस्राइल और हमास की जंग में पुरा मिडिल इस्ट आग की तरह जल रहा है और इसकी तपिश दूसरे देशों को भी जला रही है 7 अक्टूबर 2023 के बाद से लाल सागर में यमन का हूती लगातार इस्राइल और अन्य पश्चिमे देशों के जहाजों पर हमले कर रहा है लाल सागर में हूती विद्रुही इस्राइल समर्थि देश के व्यापारिक जहाजों पर लगातार हमलावर है हूती ओने लाल सागर में ऐसा पवंडर मचाया है जिससे इंटरनेशनल शिपिंग रूट काफी प्रभाविद हुआ है हूती लगातार मालवाहग जहाजों और युद्ध पोतों पर रॉकेट, मिसाइल और खातक ड्रोन से हमले कर रहा है हूती हजारो किलोमीटर दूर बैठे-बैठे ही, लाल सागर, अरब सागर और हिंद महा सागर में इसराइल और पश्चिमी देशों के जहाजों पर हमले कर रहा है और इसी कड़ी में हूतियों ने लाल सागर में और अदन की खाड़ी में दो जहाजों को अपना निशाना बनाया इस बात की पुष्टी खुद यमन आर्म्ट फोर्स के प्रवक्ता जनरल यहया सारी ने की है उन्हों ने कहा कि फिलिस्तीनी लोगों और उनके प्रतिरोज सिनानियों के साथ हो रहे अन्याए और यमन के खिलाफ अमेरिकी और ब्रिटिश आकरमड के जवाब में यमनी शिसस्तर बलो ने लाल सागर और एडन की खाड़ी में दो सेन अभियान चलाया है अर तेनी team अर्चिनी अर्चारी में प्लाइडी और उलत लोचली में लो माझनीी ज स्थादीनी और उलत Allचारी में अ debates साथेनी बेचारी और या खा ल्याल उक उन्हारी रहा है अमनी पिलस्तिना कार कारे उनर या इसक कारा अप्र दोर्चीनीी आन्स रहे कде है。 सो यूनियन के मालिक ग्रीक कमपनी डेल्टा टैंकर्स ने पुष्टी की कि घटना के बाद जहाज बह गया था वहीं दूसरे ऑपरेशन के लिए यमन सचस्तर बलो के प्रवक्ता ने कहा कि S.W. Northwind जहाज को निशाना बनाया जो कि इसराइली कबजे से जुड़ी एक कमपनी का था जहाज को अदेन की खाडी और लाल सागर में सटीक निशाना बनाया गया था वगद असीबत बिशक्ल मुबाशिर वदगीग वदलिक अथना इभारिया फी खलीज अदन वबहर लबहर लच्मर ये दोनों आपरेशन यमनी नौसेना बलो, वायूसेना और मिसाइल बलद्वारा, सेन नौकाओं, बैलिस्टिक और क्रूज मिसाइलों और मानव रहित हवाईवाहनों का इस्तमाल करके किये गए थे इसके साथ ही सारी ने नेतन्याहू को बड़ी चितावनी दी और कहा कि यमन आर्म फोर्स इस बात पर जोर देता है कि जब तक इस्राइली आकरमर्द समाप्त नहीं हो जाता और गाजा पट्टी पर लगाएगए गहरा बंदी नहीं हटा ले जाती, तब तक उनका अभियान जारी रहेगए इन अमलियाति लिए उवाएगए लिए लिए लिया भाद आधियाफ लिए लिए जादी नवादी आकरमर्द समाप्त इसके स्थ. झाल झाल